हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी rajma masala की रेसिपी, जो कि बहुत ही टेस्टी बनेगा। टेस्टी के साथ साथ ये बहुत ही हेल्दी भी है, क्योंकि इसमें फाइबर, मिनरल्स, प्रोटीन का बहुत ही अच्छा स्रोत है और इसी के साथ साथ ये हमारी इम्यूनिटी सिस्टम को भी बढ़ाता है। ये रेसिपी बहुत ही आसानी से बन जाती है और बहुत ही लजीज बन के तैयार होती है। टेस्ट भी इसका बिल्कुल लाजवाब होता है। तो एक बार आप मेरे स्टाइल में ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही पसंद आएगी। तो चलिए देर किस बात की, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। rajma masala बनाने के लिए सबसे पहले हमें राजमा की ज़रूरत पड़ेगी। तो मैंने यहाँ पर 250 ग्राम राजमा लिया है। इसको मैंने अच्छी तरीके से भिगो दिया है। तो इसको ओवरनाइट हमें भिगोना है। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इसको दिन में चार से पाँच घंटे के लिए अच्छी तरीके से तेज़ गर्म पानी में भिगो दें। ये अच्छी तरीके से भीग जाएगी और गल जाएगी। तो चलिए इसको बनाते हैं। तो हम इसको कुकर में डाल देंगे, थोड़ा सा नमक डाल के इसको उबाल लेंगे। तो इस तरीके से हमें उबाल लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसको मैंने खूब अच्छी तरीके से गला लिया है। Rajma masala बनाने के लिए मैंने कुछ खड़े मसाले लिए हैं। एक टीस्पून जीरा और दो लौंग और एक छोटी इलायची, दो तेज़पात, काली मिर्च लिए हैं और दो दालचीनी का टुकड़ा लिए हैं और दो बड़े साइज़ के प्याज को बारीक काट के रखा हुआ था। दो टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है और इसको बनाने के लिए मैंने सरसों के तेल का इस्तेमाल किया है। कढ़ाई में सरसों के तेल को अच्छी तरीके से गर्म कर लेंगे और इसमें सारे खड़े मसाले डाल देंगे। जब खड़े मसाले अच्छी तरीके से फ्राई हो जाएंगे तब इसमें हमें डाल देना है प्याज और प्याज को तीन से चार मिनट तक अच्छी तरीके से हमें फ्राई करना है। तो यहाँ पर हमने प्याज को डाल दिया है और इसको अच्छी तरीके से हमें फ्राई करना है ताकि इसका कलर चेंज हो जाए। जब तक ये फ्राई होगा तब तक हम इसमें कुछ मसाले तैयार कर लेते हैं। तो एक टीस्पून इसमें डालेंगे rajma masala, एक टीस्पून हमने लिया है। jeera पाउडर हाफ़ टी स्पून, काली मिर्च पाउडर हाफ़ टी स्पून मैंने haldi powder, हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर। और यहाँ पर मैंने दो बड़े साइज़ के टमाटर का पेस्ट बना के रखा हुआ था, वो हम इसमें डाल देंगे और अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और इसको अच्छी तरीके से भून लेंगे। इसको बनाने में कोई भी झंझट नहीं है, बहुत ही आसान मेथड से बेहतरीन हमारी ये डिश बन के तैयार होगी। तो मैंने यहाँ पर जो पाउडर मसाले तैयार करके रखे हुए थे वो हम इसमें डाल देंगे और थोड़ा सा पानी डालकर इसको अच्छी तरीके से भून लेंगे। तो चार से पाँच मिनट तक इसको ढक के हम अच्छी तरीके से भूनेंगे ताकि एक मज़ेदार खुशबू आने लगे। तो इसी पॉइंट पर हम इसमें डाल देंगे एक टीस्पून टेस्ट के मुताबिक नमक और इसको अच्छी तरीके से भून लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने इसको अच्छी तरीके से भून लिया है, तेल भी ऊपर आ चुका है और बहुत ही मज़ेदार खुशबू भी आने लगी है। तो इसको लगातार चलाते हुए मैंने बहुत ही आसानी से इसको भुना है। तो टोटल इसको भूनने में हमें दस मिनट लगे हैं और मैंने मसाले को अच्छी तरीके से भून लिया है। तो यहाँ पर हमने मसाले को भूनने के बाद इसमें हम ऐड कर देंगे राजमा जो मैंने भिगो के रखा हुआ था, इसको मैंने उबाल लिया था और इसको अच्छी तरीके से गला लिया था। तो वो हम इसमें सारे राजमा डाल देंगे और इसको अच्छी तरीके से भून लेंगे।
मसाले के साथ राजमा को हम चार से पाँच मिनट तक अच्छी तरीके से भूनेंगे ताकि हमारा राजमा भी थोड़ा सा फ्राई हो जाए और मसाले और राजमा आपस में लिपट जाए एकदम अच्छे दोस्त की तरह। तो इस तरीके से हमें इसको भूनना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने इसको खूब अच्छी तरीके से भून लिया है। चार से पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम पर हमें इसको भूनना है। तो इस आसान सी रेसिपी को आप अपने घर पे ज़रूर ट्राई करें। लंच में, डिनर पे जब आपके पास कोई सब्ज़ी नहीं हो तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। तो मैंने इसको अच्छी तरीके से भून लिया। इसमें थोड़ा सा हम पानी डाल देंगे और इसको अच्छी तरीके से हमें पका लेना है। तो यहाँ पर नमक मुझे थोड़ा सा कम लग रहा था तो मैंने थोड़ा सा और नमक इसमें शामिल कर दिया है और पानी डालकर ग्रेवी को अच्छी तरीके से पका लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसको अच्छी तरीके से पका लिया है, तेल भी ऊपर आ गया। थोड़ा सा धनिया पत्ती डालकर इसको अच्छी तरीके से सर्व करेंगे। तो लीजिए, ये हमारा rajma masala बनके तैयार है और टेस्ट भी बहुत ही बेहतरीन आया है। इसकी खुशबू से पूरा घर महक चुका है और यहाँ पर हम इसको सर्व करते हैं। तो आप इस rajma masala को चावल से खाएँ, रोटी से खाएँ या फिर पराठे से खाएँ, बहुत ही बेस्ट लगता है और आप इसको अपने घर पे ज़रूर ट्राई करें एक बार। और इस बेहतरीन रेसिपी को आप अपने घर पे ज़रूर ट्राई करें, मेहमानों को भी बना के खिला सकते हैं, कोई इशू नहीं है। और इस शानदार सी रेसिपी को आप अपने घर पे ज़रूर ट्राई करें एक बार। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको ये rajma masala की रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये पसंद आई है तो आप अपने घर पे ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट में बताएँ कि आपने ये rajma masala की रेसिपी को किस तरीके से बनाया है। मुझे आपके कमेंट का इंतज़ार रहता है। तो आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें। रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, फैमिली फ्रेंड में शेयर करना न भूलें। मिलते हैं हमेशा की तरह एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखिए, दुआओं में याद रखिए। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।